नमस्कार, प्रणाम सभी लोगों को। मैं हूं मनीष चौधरी और आज एक वीडियो के माध्यम से आप लोगों के बीच में अपनी एक बात रखना चाहता हूं। जैसा कि पहले तो ये वीडियो आप लोग लास्ट तक देखिए देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में मैं कुछ बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बिहार में इस समय चल रहा है विधानसभा चुनाव और उसमें सभी पार्टियां अपना अपना रुतबा, अपना अपना दम दिखा चुकी हैं। लेकिन कहीं ना कहीं जितने भी ये वीडियो जितने भी लोग देख रहे हैं, क्यों नहीं इस वीडियो को दस ही लोग देख रहे हों, लेकिन उनसे मेरी सख्त अपील है कि अगर जो लोग बिहार से कोई भी देख रहे हो या फिर यूपी से भी देख रहे हो तो इसमें क्या करना है ये हम आप लोग को बताते हैं। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि एक तरफ हैं आरजेडी के, जो आरजेडी का महागठबंधन है उसमें एक तरफ अकेले तेजस्वी यादव जो हैं वो रैलियां कर रहे हैं और उनके पीछे जो है बीजेपी और जेडीयू का जो भी कुछ है वो कितने सारे लोग, सभी लोगों को लगभग मैदान में उतार चुके हैं। लेकिन वो कहते हैं ना कि सच्चाई के आगे आप कितना भी जोर लगाएंगे तो झुकेगा नहीं। दोस्तों, ये चुनाव जाति पाति का नहीं हो रहा है, ये चुनाव एक मतलब विकास के मुद्दे पे हो रहा है। इसमें लोग कितना झूठ बोले हैं आप लोग देख ही सकते हैं और बिल्कुल देख सकते हैं। चूँकि ये लॉकडाउन चल रहा था कि पहले भी लॉकडाउन था, आप सभी लोगों ने देखा था। चूँकि मुझे ये वीडियो बहुत पहले ही बनानी थी, लेकिन हम बहुत बहुत सोच रहे थे, लेकिन आज अंततः हमको थोड़ा सा वक्त मिला है इस वीडियो को बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि इन लोगों को समझ में नहीं आता है, पता नहीं इतना झूठ ये लोग कैसे बोल डालते हैं, कैसे झूठ बोलते हैं और जनता के सामने झूठ बोलते हैं। जनता इनका विरोध करती है, पब्लिक इनके सामने इनका विरोध करती है, तो ये लोग उन पब्लिक पे भी गुस्सा दिखाते हैं और पब्लिक को भी पता नहीं क्या क्या बोल जाते हैं कि जाओ हमें तुम्हारा वोट नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए। शायद इससे ये कहीं मकसद निकल के आता है तो कि या तो इनको पब्लिक से कोई मतलब है नहीं, क्योंकि इलेक्शन का टाइम है तो ये लोग अपना दम दिखा रहे हैं। अब इन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, जैसे कि अकेले तेजस्वी यादव उधर जो है चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं और उनके पीछे इधर बहुत सारे हेलीकॉप्टर हैं। लेकिन सोचने वाली बात तो ये है, एक बहुत बड़ी बात यह है कि जिस पराक्रम और जिस तेजस्वी के साथ तेजस्वी यादव वहाँ पे बिहार में अपनी रैलियाँ कर रहे हैं, वो वाकई में युवाओं के लिए बहुत बड़ी बात है और युवाओं के लिए जोश और जुनून से भरपूर है। और ये सच है, इसमें कोई दोहराए नहीं है, इसमें कोई भी शंका नहीं है कि इस बार जो है अगर तेजस्वी सीएम बन जाते हैं, तेजस्वी यादव अगर बिहार का सीएम बन जाते हैं, तो इस बार तेजस्वी बिहार का जो रूप रंग है वो बिल्कुल बदल सकता है। इसमें कोई मतलब वो नहीं रह गया, कोई शंका है ही नहीं। क्योंकि अभी तक तो हम भी उतना नहीं जानते हैं और जो लोग जानते होंगे वो लोग तो जानते होंगे, क्योंकि पंद्रह साल से ज़रूर जेडीयू और गठबंधन का सरकार रही है बिहार में, लेकिन कितना विकास हो पाया है ये सभी लोग आप लोग जानते हैं। सबसे बड़ा मुद्दा है बेरोजगारी का, इस पर तो कोई लोग बात ही नहीं कर रहा है। इस पर तो सबसे ज़्यादा हम अभी तक देखे हैं, सोशल मीडिया पे एक्टिव रहते हैं हम और टीवी न्यूज़ पे भी देख रहे हैं।
तेजस्वी यादव एकमात्र ऐसे नेता हैं जो इस पर लगातार अपनी हर रैली में इसमें बोलते रहते हैं कि हम 10 लाख रोज़गार देंगे, रोज़गार देंगे। अगर बिहार के युवा, चाहे बिहार के कोई भी गार्जियंस हो, कोई भी परिवार से लोग हों, अगर इस बार अगर गठबंधन की सरकार नहीं आती है, इस बार आरजेडी की अगर सरकार बिहार में नहीं आती है, तो ये एक बहुत बड़ी हार होगी लोकतंत्र की और बहुत बड़ी हार होगी एक युवाओं के लिए जिनके पास इतना सुनहरा अवसर है कि वो इस सरकार को लाएँ, तेजस्वी को सीएम बनाएँ और रोज़गार का वो करें, पलायन करें। क्योंकि ये हाल केवल वहीं पे नहीं है, ये हाल चारों तरफ है। हमारे यूपी में भी बहुत रोज़गार है, लेकिन हमारे यूपी में तो लोग सड़कों पे आ जा रहे हैं, ये बहुत अच्छी बात है। आपने देखा था हमारे पीएम सर का जो बर्थडे था सत्रह सितंबर को, उसको बेरोजगार दिवस के रूप में मनाया गया था और ये होना चाहिए, हम लोग की आवाज़ उठनी चाहिए। सबसे बड़ी बात तो ये है कि चारों तरफ से खदेड़ दिए हैं। कोई कहता है, अभी तो हमने देखा था बिहार में भी जो सर आए थे, बीजेपी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा सर आए थे, उन्होंने बोला था कि बिहार में 300 आतंकी घुसने वाले हैं और पता नहीं सब कैसे कैसे बयानबाजी करते हैं। अच्छी बात है आप लोग की, मतलब जनता का आप लोग का भी सपोर्ट है। आप लोगों ने बहुत राज किया, ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने राज नहीं किया, लेकिन आप लोगों ने क्या दिया ये आप लोग को बताना चाहिए। जहाँ पे आप देख रहे हैं कि होना चाहिए कि युवा अगर सीएम बनता है तो उसका कुछ अलग रुतबा रहता है। नीतीश यादव जी इतने सालों से रहे हैं, वो क्या किए हैं, क्या विकास किए हैं, ये तो बिहार के लोग ही जानते होंगे कि क्या विकास किए हैं। लेकिन अब देखा जा रहा है, जिसे बहुत सारे लोग कह रहे हैं, हाँ, मैंने आज न्यूज़ देखा था, उसमें लोग कह रहे हैं कि पीएम सर की रैली में भीड़ नहीं हो रही है क्योंकि पीएम सर जो हैं वो कह रहे हैं सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहा है। हम पूछना चाहते हैं कि अगर पालन करना होता तो आप रैली करने क्यों आते? चलिए आप आ गए हैं, ठीक है, आप ऐसे लोगों को रैली में प्रचार के लिए उतार रहे हैं जिनका कोई मायने मकसद ही नहीं है। यूपी में तो संभल नहीं रहा है, यूपी में तो लोग ऐरू गैरू चल रहे हैं, आप बिहार में ले जाके भेज रहे हैं, लेकिन कोई बात नहीं। एक के पीछे उसमें तो महाभारत में भी एक थे अभिमन्यु, उनके पीछे उतनी सारी लगी थी तो वो तो कैसे भी निकाल लिए थे, लेकिन यहाँ का अभिमन्यु जो है बिहार में तेजस्वी यादव हैं, इनको आप हरा नहीं पाएंगे। और सबसे बड़ी बात, यूपी के लोग भी अब समझदार हो चुके हैं, अब ये लोग पीछे हटने वाले नहीं हैं, क्योंकि यूपी से भी हमारे, हम तो, हमें तो इस बात पे बहुत ज़्यादा गर्व है कि यूपी के लोग भी पूरी समर्थन के साथ जो है बिहार में जा कर के इसका चुनाव प्रचार कर रहे हैं और करना चाहिए। अगर विपक्षी दलों के लोग अगर बाहर से बुला सकते हैं तो यूपी के लोग बिल्कुल जा सकते हैं। और एक बात कहना चाहेंगे हम कि पूरा समर्थन है यूपी के जितने युवा हैं, यूपी और बिहार के जितने भी युवा हैं, उन सबका समर्थन है आरजेडी के साथ, तेजस्वी यादव के साथ। आप बिल्कुल जिस तरीके से आपने जिस तरीके से शौर्य और पराक्रम दिखाया है, ये उम्मीद है कि आप जरूर आएंगे, जरूर आएंगे। और ख़ास करके उन सभी युवाओं के लिए, बिहार के युवा और यूपी के या युवा जो हैं, उनसे यही अपील है कि भाई हम लोगों ने भी बहुत देखा और आप लोगों ने भी बहुत देखा, इस बार आपके पास समय है, पर्याप्त समय है। कल सुबह 28 तारीख को, 28 अक्टूबर को बिहार में विधानसभा के पहले चरण का चुनाव होने वाला है।
आप लोग ज़रूर जाइए और ज़रूर वोट डालिए और इस बार गठबंधन को ही वोट डालिए, आरजेडी को ही वोट डालिए, क्योंकि अगर इस बार नहीं तो कभी भी नहीं। और हाँ, ऐसा मत करिएगा कि पछताना पड़े, आगे चल के पछताना पड़े। एक वोट नहीं, आप दस वोट डालिए, लेकिन आरजेडी को ही डालिए, क्योंकि इसमें आपको सबसे बड़ा ये मिला है कि इसमें पहली कैबिनेट मीटिंग में ही, जैसा कि तेजस्वी यादव ने हर अपने भाषण में कहा है, हर अपनी रैली में बोला है, दस लाख युवाओं को रोजगार देने के लिए ज़रूर देंगे, ज़रूर बदलना चाहिए कि युवा सरकार है, कि युवा सीएम बिहार को मिलने वाला है, इससे बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा। अब देखने वाली बात यह है कि आने वाले दिनों में बिहार की जनता का क्या मूड बनता है। लेकिन एक बात ज़रूर कहेंगे कि अगर युवा होंगे आप, अगर आपके पास अगर भविष्य के लिए कोई भी ख्वाब होगा तो आप इसको ही चुनिएगा, आप आरजेडी को ही चुनिएगा। क्योंकि अगर बिहार में ऐसा हो जाता है, बिहार में आरजेडी की गवर्नमेंट बन जाती है, तो इससे यूपी का भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है। यूपी में भी जो भी युवा भाई बहन है, जो भी है गार्जियंस लोग, उन सबके अंदर एक हिम्मत आ जाएगी कि हाँ अब हमको शायद मिल सकता है रोज़गार। चूँकि शेर तो जंगल में दो ही रहता है और आप लोग जान रहे हैं कि दो शेर कौन है, यूपी बिहार का बस दो ही शेर हैं और वो दोनों शेर जो है सीएम बनने वाले हैं। तो जितने भी बिहार के युवा हैं उनसे उम्मीद है कि कल जाइए, वोट डालिए। वोट डालना आपके लिए परम आवश्यक है, आपकी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। और हाँ, जितने भी तीन चरण में चुनाव होने हैं बिहार में, हमें उम्मीद है हम तीनों चरण की एक एक वीडियो लेकर के जरूर आएंगे। और एक बात और इस वीडियो के लास्ट में जाते जाते कह दूँ, जिसको ये वीडियो अच्छी नहीं लगी हो, भैया अच्छी लगी हो तो भी धन्यवाद, अच्छी नहीं लगी हो तो भी धन्यवाद, क्योंकि हमारा मकसद है सच्चाई को सामने लाना और आप भी देख चुके हैं। तो इसमें जातिवाद का कोई विवाद नहीं है, बस हमारा हमारे मन में जो चल रहा था वो आपके सामने रखे हैं। बाकी सब जय हिंद, जय भारत और जय। आप लोग नया बिहार बनाइए, नया यूपी बनाइए, तभी देश बढ़ेगा आगे। और चलिए, युवा तो हमारे साथ हैं, वो तो हम लोग जानते हैं। चलिए चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।